हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल, welcome to my channel. So guys, आप लोगों ने छुट्टियां तो मना ली, अब दिवाली गया, दशहरा गया, छठ पूजा गया और अक्टूबर का महीना भी इन सब में निकल गया। आपको यह भी पता है कि आपके नीट की एग्जाम की डेट ऑलमोस्ट तय कर दी गई है मई के पहले सप्ताह में, that is seventh of May. तो आपके पास समय बहुत लिमिटेड बच रहा है। नवंबर का महीना शुरू हो चुका है और आपके पास सिर्फ नवंबर से अप्रैल तक का टाइम है। अपनी पढ़ाई पूरी करनी है, आपको सिलेबस कंप्लीट करना है, रिवीजन करना है और खूब सारे टेस्ट पेपर सॉल्व करने हैं, तभी आप अपने सपनों के मेडिकल कॉलेज में पहुंच पाएंगे। इन सबको करने के लिए समय चाहिए और वो समय छूटता जा रहा है। आपको समझ में नहीं आता कि आपको कैसे तैयारी करनी है कि आपका सिलेक्शन हो जाए। तो ये वीडियो आपके लिए है जिसमें मैं पॉइंट बाय पॉइंट वो सब चीजें आपको समझाऊंगा जो आपके नीट की तैयारी में जरूरी है। तो इस वीडियो को आपको पूरा देखना है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है, क्योंकि यही चैनल आपकी नीट की नैया पार कराने वाला है। हम और हमारी टीम दिन रात मेहनत करते हैं ताकि आपकी पढ़ाई में कोई कोताही नहीं रह जाए। बस आपको हमें ब्लाइंडली फॉलो करना है, राइट। चल शुरू करते हैं आज का वीडियो। एक और इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है गाइस, अगर आप ऑनलाइन पढ़ के नहीं लग रहा आपको समझ में आ रहा है, वो एक एजिलिटी नहीं है आप में, आपको लग नहीं रहा आप खुद से तैयारी कर पाएंगे, तो आपके पास एक आखिरी मौका है। मेरा एक Ranker's Pro Batch लॉन्च हो रहा है अनअकैडमी सेंटर नोएडा पे, जहां पे मैं और मेरी टीम डायरेक्टली मेरे मेंटरशिप में हंड्रेड स्टूडेंट्स, है ना, ऑलरेडी हमारा दो बैच चल रहा है, ठीक है, ये तीसरा बैच है और ये आखिरी बैच है। सौ बच्चों को हम एक Ranker's Pro Batch में डालेंगे, जहां पे बिल्कुल नॉमिनल फीस पे, नॉमिनल फीस मतलब फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज फीस है आपकी, और इस पे आपको ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो आप मैथ्स लगा लीजिएगा, लगभग thirty five to forty thousand rupees में आपका पूरी नीट की तैयारी हो जाएगी। पंद्रह नवंबर से ये बैच स्टार्ट हो रहा है, तो अगर आप इसमें एडमिशन लेने में इंटरेस्टेड हैं तो इस नंबर पे कॉल कीजिए या एक गूगल फॉर्म डिस्क्रिप्शन में दिया है, उस गूगल फॉर्म को भर दीजिए और पंद्रह नवंबर से मेरे गाइडेंस में बिल्कुल मेरी टीम से पढ़िए आप ऑफलाइन और अपने सपनों के मेडिकल कॉलेज में जाने का सपना पूरा कीजिए, ठीक है। जो बच्चे किसी कारणवश नोएडा सेंटर नहीं आ सकते वो आगे का वीडियो बिल्कुल अच्छे से देखें। तो गाइस, आपको कुछ प्री रिक्विजिट चाहिए ताकि आप नीट की तैयारी अच्छे से कर पाएं। इन प्री रिक्विजिट को आप आज ही जमा कर लीजिएगा ताकि आपका बहुत सिस्टमैटिक तरीके से सारा काम होता जाए, ठीक। क्या प्री रिक्विजिट है भाई? सबसे पहला प्री रिक्विजिट है कि syllabus tracker with probability meter. बोलोगे सर ये क्या होता है? बेटा कुछ नहीं होता, ये कुछ ऐसा दिखता है आपको सिलेबस ट्रैकर, मैं दिखा देता हूं, ठीक है, और ये आप डाउनलोड भी कर सकते हो। अब जैसे मान लो कि कोई भी चैप्टर है, मान लो बायोलॉजी का ही है, लिविंग वर्ल्ड। अब लिविंग वर्ल्ड में आप क्या क्या पढ़ रहे हो, ठीक है, तो what is living, Need for diversity, uh, classification, diversity in living world, three domains of life, concept of species, taxonomical hierarchy and taxonomical aids, है ना। अब हर पॉइंट पे एक क्रेडिट पॉइंट मैंने ऐड कर दिया है कि इस चैप्टर से कितने नंबर के सवाल आ सकते हैं। तो जैसे जैसे आप इस सिलेबस ट्रैकर में अपना टॉपिक कंप्लीट करते जाओगे और टिक लगाते जाओगे, आपको पता चलता जाएगा एंड ऑफ डे कि आपने कितने नंबर इंश्योर किए। जैसे मान लो कि आपने लिविंग वर्ल्ड और बायोलॉजी क्लास में पूरा कंप्लीट कर लिया तो आपने 12 नंबर इंश्योर कर लिए, प्लांट किंगडम आपने 12 नंबर इंश्योर कर लिए। तो वैसे मैंने पूरा एक स्ट्रक्चर बना के आपको दे दिया है फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का, ठीक है। अब बोलोगे सर ये क्रेडिट पॉइंट कहाँ मिलेगा या ये प्रोबेबिलिटी मीटर कहाँ मिलेगा, ये मेरे Telegram channel T dot M E slash anand mani zero zero one पे मिल जाएगा। बेटा इसको ना, इसका नोटिफिकेशन ऑन करके रखना, ये हम दोनों के बात करने का जरिया है। मुझे कोई इंफॉर्मेशन जल्दी पहुंचाना होता है मैं टेलीग्राम पे डाल के पहुंचा सकता हूं, सबसे आसान तरीका है आप तक पहुंचने का, तो ये जरूर कर लेना, ठीक है। तो ये सिलेबस ट्रैकर डाउनलोड कर लेना टेलीग्राम चैनल पे, ठीक है। दूसरा टाइम टेबल। अब टाइम टेबल बेटा ये नहीं कि सुबह 4 बजे उठना है या ये करना है, एक टाइम टेबल पे भी अभी हम आगे बात करेंगे। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की किताबें आपको लेनी है, फिजिक्स की लास्ट 33 ईयर, केमिस्ट्री की लास्ट 33 ईयर, बायोलॉजी की लास्ट 33 ईयर, ठीक है। एग्जाम्पलर की किताबें आपको लेनी है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। अगेन इसका भी पीडीएफ चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। प्रैक्टिस बुकलेट भी आपको हर चैप्टर वाइज हम अपने टेलीग्राम चैनल पे अवेल करा देंगे। अगर आपको किताब चाहिए तो मैं किताब के रिकमेंडेशन भी वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। और टेस्ट सीरीज, ये टेस्ट सीरीज भी हम आपको कराने वाले हैं from the month of tenth December, ठीक है। तो टेंथ दिसंबर से हमारी एक बहुत अमेजिंग टेस्ट सीरीज आने वाली है, तो अगर आप अभी कहीं भी टेस्ट सीरीज के लिए ऑप्ट करें तो अभी रुक जाएंगे। 10 दिसंबर से हम टेस्ट सीरीज भी आपके लिए all India test series launch कर देंगे अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। तो ये आपके सारे प्री रिक्विजिट्स हैं जिसको आपको रखना है। अब आगे कैसे पढ़ना है वो मैं अब आपको बताता हूं, ठीक है। सबसे पहला सवाल आ गया, भैया मेरा तो इतना ब्लैक बैकलॉग हो गया है, मैं क्या करूं? ब्लैक बैकलॉग से ब्लैकलॉग, क्या बोल रहा हूं मैं, बैकलॉग से ब्लैकआउट हो जाएगा, है ना। तो बैकलॉग बेटा नाम की कोई चीज नहीं होती। अब क्या करना है आपको, स्टेप 1 सबसे पहले, अब जो ये सिलेबस ट्रैकर है, कुछ तो आपने पढ़ा होगा, उस सिलेबस ट्रैकर में उसको मार्क कर दो ताकि आप जीरो लेवल से स्टार्ट ना करें। अगर नहीं भी पढ़ा है तो कोई बात नहीं, let's begin with a clean slate, है ना, कोई दिक्कत नहीं, नया स्टार्ट करते हैं ना। भूल जाओ क्या टाइम वेस्ट हुआ, कैसे हुआ, क्यों हुआ, किधर हुआ, एक्सपेरिमेंट किया तुमने, गलत कोर्स खरीद लिया, ये हुआ वो हुआ, एकदम क्लीन स्लेट से स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बिल्कुल जुगाड़ बता दूंगा, आप कहीं भी पढ़ रहे होगे आपको बिल्कुल सिस्टमेटिक तरीके से एक जगह सारे लेक्चर मिल जाएंगे, ठीक है। तो क्लीन स्लेट से स्टार्ट करते हैं। There is nothing as such called backlog, backlog नाम का कोई चीज नहीं है, तो प्लीज इस पे वीडियो नहीं देखना सर बैकलॉग कैसे कवर करें, आज से शुरू करो ना, क्यों बैकलॉग देखना, राइट।
स्टार्ट टुडे, टुमारो भी नहीं करना है, ठीक है, आज ही करना है, स्टार्ट टुडे, आज ही कुछ भी पढ़ लेना है ना, कल से नहीं करेंगे। आज मान लो तीन लाइन ही पढ़ लेना, बट स्टार्ट टुडे, बहुत अच्छा दिन है आज, है ना, एकदम पंडित वंडित को दिखा के, मौलवी वौलवी को दिखा के आज का दिन फिक्स किया गया है, <laughs> मजाक कर रहा हूँ, ठीक है, बहुत अच्छा दिन है, आज से शुरू कीजिए पढ़ना, ठीक है। चलिए अब कैसे स्टार्ट करना है अगर आप जीरो लेवल से पढ़ रहे हैं तो मैंने आपको प्री रिक्विजिट बता दिया, सब कुछ बता दिया, सब कुछ कर दिया, ठीक है। अब आपकी मर्जी, अब दो बच्चे होते हैं, एक बच्चे जो लाइव क्लास देखना चाहते हैं, ठीक है, एक बच्चे जो अपने स्पीड से रिकॉर्डेड पढ़ते हैं। अब बोलोगे सर क्या करना चाहिए? बेटा ये आपका कॉलेज, जैसे मेरे ऐसा स्टूडेंट था, मैं रिकॉर्डेड लेक्चर प्रेफर करता एज कंपेयर टू लाइव, ठीक है। कुछ बच्चे जिनको वो मोटिवेशन नहीं आता यार, छूट देते हैं बीच में, तो वो लाइव करते हैं। अच्छा, ये दोनों लेक्चर आपको एक प्लेलिस्ट पूरी दिख जाएगी नीट एंड गेम करके मेरे। अब बोलोगे सर ये कोर्स तो शुरू हो गया, मेरा तो सिलेबस छूट गया। बेटा सिलेबस नाम का कोई चीज होता ही नहीं है ना, जब जागो तभी सवेरा। नीट एंड गेम करके एक प्लेलिस्ट है। अब इसमें क्या क्या है सर आप देखिए, कुछ नहीं करना आपको बेटा, कुछ नहीं करना। देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी। अब मान लो कि हमने सात आठ दिन की क्लासेस हो गई, मतलब अभी हो गया होगा आपका टेन डेज की क्लासेस का बैकलॉग आपको हो सकता है, ठीक है। अगर आपको लाइव करना है तो यहां क्या है ना, नया चैप्टर रोज शुरू होता है और ऐसे पढ़ाया जाता है कि अगर आपको पहले के चैप्टर नहीं भी आते तो भी आप उस चैप्टर को डिटेल में जीरो लेवल से पढ़ सकते हैं। तो अगर आपको लाइव करना है तो सिंपल सा फंडा है, मंडे ट्यूसडे फिजिक्स होता है, वेडनेसडे थर्सडे बायोलॉजी होता है और फ्राइडे सैटरडे केमिस्ट्री होता है। डिटेल लेक्चर होता है, अगर बहुत बड़ा लेक्चर है तो दो दिन में खत्म होगा, अगर छोटा लेक्चर है तो एक दिन में खत्म हो जाता है, ठीक है। तो आपको भी यही फॉलो करना है, वन डे वन चैप्टर। तो आराम से एक दिन में एक पूरा चैप्टर आप पढ़ लीजिए। पढ़ लिया आपने एक पूरा चैप्टर अच्छे से, बहुत अच्छी बात है। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको इस चैप्टर के पीवाईक्यू करने हैं, इसके बाद आपको इस चैप्टर के एग्जाम्पलर करने हैं, और इसके बाद हम आपको सौ प्रैक्टिस क्वेश्चन देते हैं, वो प्रैक्टिस क्वेश्चन करना है। सबकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल t dot M E slash anand mani zero zero one पे मिल जाती है। सबकी पीडीएफ आपको मेरे टेलीग्राम चैनल t dot M E slash anand mani zero zero one पे मिल जाती है, ठीक है। ठीक है, कोई दिक्कत? बहुत बढ़िया, ठीक है। तो आपको बस ये टेलीग्राम चैनल को अनम्यूट करके रखना है और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दो, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी का वन स्टॉप सॉल्यूशन मिल गया, ठीक। तो क्या करना है आपको, छोटा लेक्चर है तो वन डे वन चैप्टर, चैप्टर कंप्लीट करने के बाद उसकी पीवाईक्यू की, उसके एग्जाम्पलर किए और उसके प्रैक्टिस क्वेश्चन कर दिए, इतना सफिशिएंट होता है। संडे को आप इसका जो बैकलॉग आपका रह गया, गलती से कुछ आपने छोड़ दिया या रिवीजन रह गया, उसके लिए हम टाइम आपको देते हैं ताकि आप संडे को रिवीजन करें। दिसंबर से हम संडे को आपकी टेस्ट शुरू कर देंगे, ठीक। तो इससे आप जीरो लेवल से अपनी नीट की तैयारी स्टार्ट करते हैं। जो भी चीजें मैंने आपको बताई थी, पीवाईक्यू, एग्जाम्पलर, प्रैक्टिस बुकलेट और ये सब कुछ आपको यहां पे मिल जाता है, राइट राइट जी। आगे बढ़ते हैं। टाइम टेबल आपका कैसा होना चाहिए बेटा? अब अगेन टाइम टेबल तुम कितने बजे सोते हो, तुम कितने बजे उठते हो, तुम्हारी मर्जी है। कस्टम टाइम टेबल अपना बना लीजिए। क्या सेवन आवर स्लीप, अब कब सोना है तुम देख लो। Do not sleep in instalment, instalment पे नहीं सोना है, ठीक है। डोंट स्लीप इन इंस्टॉलमेंट मतलब दिन के टाइम पे आपको नहीं सोना चाहिए। खाना खा के जो चाट देते हो ना, वो नहीं करना है आपको, इंस्टॉलमेंट नहीं सोना है। तो दिन के टाइम में कोशिश करना आप नहीं सोइए, स्पेशली टू टू फाइव पी एम, ठीक है। तो जैसे लोग कहते हैं ना सुबह चार बजे उठ जाओ, पांच बजे उठ जाओ, फिर आप तुम दोपहर में सोते हो, तो नहीं उठने का जरूरत है चार बजे पांच बजे, ठीक है। आराम से आठ बजे उठो, बारह बजे सो, सात आठ घंटा सो, कोई दिक्कत नहीं है। एक बार सात घंटे की अच्छी नींद पूरी करो जब भी सो, ठीक है, बिना डिस्टर्बेंस के, ठीक। अच्छा, शेड्यूल अपना जो बनाइए अभी इनिशियली नवंबर में क्या करना है, नवंबर में जितने देर आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो अगर आप शेड्यूल बना रहे हैं पढ़ने का तो कोशिश कीजिएगा, कोशिश कीजिएगा क्या कि अगर मान लो आपने फाइव आवर्स लेक्चर देखे, लेक्चर प्लान बनाया, ठीक है, थ्री आवर्स सेल्फ स्टडी का प्लान बनाना, ठीक है, नवंबर दिसंबर ऐसे फॉलो करना, ठीक है, जिससे आपका सिलेबस जल्दी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। जनवरी फरवरी से क्या करना, अगर आप थोड़ा टाइम बढ़ा दोगे, ठीक है, तो सिक्स आवर लेक्चर अगर आपको और पढ़ना है, या फाइव आवर लेक्चर ही कर लो, लेक्चर फाइव आवर ही रखो, ये बढ़ा दो और फाइव आवर सेल्फ स्टडी कर लो, ठीक है। और मार्च अप्रैल में सेम दस घंटे ज्यादा पढ़ने की जरूरत भी नहीं है, ठीक है। मार्च अप्रैल में सेम क्या फोर आवर लेक्चर और सिक्स आवर सेल्फ स्टडी। तो ये बैलेंस बनाना है आपको। अब ये कैसे बनाओगे, कितने बजे उठोगे, कितने बजे पॉटी जाओगे, ये तुम डिसाइड करो। बच्चे नहीं हो कि मैं चार बजे तुम्हें उठाऊं, मैं सात बजे उठाऊं। देखो बहुत सिंपल सा चीज है मेरे हिसाब से, अगर तुम सात बजे सुबह उठ जाते हो, ठीक है, और ग्यारह बजे पीएम तुम सो जाते हो, तो सात बजे सुबह मेरा एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट ऑफ द डे चलता है, तुम कॉन्सेप्ट ऑफ द डे से अपने दिन की शुरुआत कर सकते हो। ग्यारह बजे मत सो जाओ, तो बारह एक दो तीन चार पांच छह सात बजे से तुम आराम से पढ़ना स्टार्ट कर सकते हो, दिन में मत सोना। ये शेड्यूल अपना बनाना, ठीक है। दूसरा, खाने का ध्यान रखो कि ब्रेकफास्ट हैवी लो, खूब भारी भरकम ब्रेकफास्ट खाओ, ठीक है, और स्किप मत करो ब्रेकफास्ट, ठीक है, और डिनर बहुत लाइट करो। तो इन चीजों को अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आपका काम हो जाएगा। और एक और चीज कि सुबह उठो ना, तो जब भी उठो नहा लो, तो पूरा दिन तुम्हारा फ्रेश जाएगा, ठीक। तो ये टाइम टेबल वाली चीज है, मैंने आपको बता दी, ठीक। इसी तरह से आप अपना एक कस्टम टाइम टेबल बना लीजिए। और कुछ अगर सवाल है टाइम टेबल के रिगार्डिंग तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। चलो अब आते हैं टू डू लिस्ट पे, आज मुझे क्या करना है। तो बढ़िया है भैया, दो काम कर सकते हो, या अपना टू डू लिस्ट बना सकते हो, तो तुम देख लो आज क्या पढ़ना है, प्लेलिस्ट तो तुम्हारी बनी है, अगर रिकॉर्डेड देख रहे हो तो अपना प्लेलिस्ट बना लो, नहीं तो हम टेलीग्राम पे टू डू लिस्ट आपको देते हैं, तो आप उस टू डू लिस्ट को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। बट टू डू लिस्ट से बनाने से नहीं होगा, डेली इसकी मैपिंग करो, और जो बैकलॉग बच जाए, जो बैकलॉग बच जाए उसको संडे को कंप्लीट करो। तो टू डू लिस्ट एकदम क्वांटिटेटिव इन नेचर होना चाहिए। क्या कि हाँ जी मैं लेक्चर देखूंगा, ठीक है, कौन सा टॉपिक देख रहा हूं, ठीक है, मैं पीवाईक्यू कर रहा हूं, अच्छा, मैं एग्जाम्पलर कर रहा हूं, अच्छा, मैं टॉप हंड्रेड क्वेश्चन कर रहा हूं, अच्छा, ठीक है। तो इससे तुम्हारा daily to do list complete हो जाएगा। अगर तुमने सेवन सेवन डे का चैलेंज लेके चलो, ठीक है, सात दिन का चैलेंज लो, उसके बियॉन्ड मत सोचो, सात दिन का चैलेंज लोगे तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो क्या करना है आपको, सेवन डे चैलेंज लेना है, ठीक है। सात दिन का चैलेंज लोगे तुम्हारा बहुत अच्छे से काम चलता रहेगा, ठीक। हर सात दिन में देखो कि क्या तुमने एक वीक कंप्लीट किया, क्या तुमने दो वीक कंप्लीट किया, और ये मैं सेवन डे चैलेंज आपके लिए हर वीक चलाता रहूंगा। टू डू लिस्ट के लिए मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी रोज दे दूंगा आपका टू डू लिस्ट, ठीक है, बढ़िया, ये हो गया आपका टू डू लिस्ट, ठीक। अब सब्जेक्ट वाइज क्या क्या चीजें आपको ध्यान रखनी, देखो लेक्चर तो हम करा ही रहे, बट आपको सब्जेक्ट वाइज क्या क्या चीज ध्यान रखनी है। सबसे पहले आते हैं फिजिक्स की बात करते हैं। अब बोलोगे सर फिजिक्स का तो बैंड बच जाता है, कैसे पढ़े फिजिक्स, फिजिक्स कैसे पढ़ें जिससे फिजिक्स में आपको 150 प्लस मार्क्स आए। देखो अब ये 50% आपका सिलेक्शन यही फिजिक्स दिखाने वाला है।
स्टार्ट कीजिए बहुत आराम से बेसिक मैथ से। मेरा एक पुराना वीडियो यहाँ पे पड़ा होगा बेसिक मैथ्स का डिटेल्ड में, और इसकी प्रैक्टिस भी पड़ी हुई है। अगर तुमको अभी नहीं हो रहा ना तो चार दिन आराम से इसको प्रैक्टिस करो। चार दिन से ज्यादा का बेसिक मैथ्स तुमको नहीं चाहिए होगा फिजिक्स के प्रैक्टिस के लिए, ठीक है। दूसरा, फोबिया हटाओ, स्टार्ट करो थ्योरेटिकल चैप्टर से, मॉडर्न फिजिक्स से स्टार्ट कर लो, है ना, ऑप्टिक्स कर लो, ठीक है, वन डी कर लो, motion in one D, kinematics बहुत आसान है, उसमें सवाल नहीं है। वर्क पावर एनर्जी कर लो, इजी चैप्टर्स हैं ये। अब तुम सीधे रोटेशनल पे कूदोगे तो तुमको समझने में दिक्कत होगी, बट ऐसे तुम दस से बारह चैप्टर्स हैं, ठीक है। अगर तुम बोलोगे तो मैं डिटेल में ये दस से बारह चैप्टर्स का लिस्ट आपको दे दूंगा कि कैसे फिजिक्स शुरू करना है थ्योरेटिकल चैप्टर से, ठीक है। इन दस से बारह चैप्टर जैसे आपने किया ना, आपका कॉन्फिडेंस अपने आप फिजिक्स में बढ़ जाएगा। साथ के साथ जो हमारे लेक्चर्स चल रहे हैं लेक्चर्स करो, पीवाईक्यू करो और एग्जाम्पलर करो। देखो सिर्फ पीवाईक्यू और एग्जाम्पलर भी कर दोगे ना तो जितने टाइप के क्वेश्चन हैं वो यहां हो जाएंगे कंप्लीट, ठीक है। तो ये अपना आपका काम पूरा खत्म हो जाएगा। केमिस्ट्री में भी तुमको लोड नहीं लेना, सेम जैसे फिजिक्स पढ़ते हो वैसे फिजिकल केमिस्ट्री है, हम करा ही रहे हैं आपको, ठीक है। जैसे बायोलॉजी पढ़ते हो वैसे इनऑर्गेनिक है और ऑर्गेनिक भी है। इनऑर्गेनिक ऑर्गेनिक बिल्कुल एनसीईआरटी लेवल पे आपको रहना है। फिजिकल के लिए आप थोड़ा और बढ़ सकते हो उस पर। क्या रेफरेंस बुक की जरूरत है? नहीं भाई, मेरे टीचर्स पढ़ा रहे हैं आपको, क्या जरूरत है आपको रेफरेंस बुक की। अगेन इसके भी लेक्चर देखिए, पीवाईक्यू कीजिए, एग्जाम्पलर कीजिए, और टाइम बच जाए तो टॉप क्वेश्चंस कर लीजिए जो मैंने दिए हुए हैं। अब ये पीवाईक्यू, एग्जाम्पलर, टॉप क्वेश्चन सबकी प्लेलिस्ट बनी हुई है भैया डिटेल में। नीट क्वेश्चन बैंक एक चैनल है, जितने पॉसिबल क्वेश्चन है ये सब कुछ आपको यहां मिल जाता है। तो आपको तैयारी के लिए रिसोर्स की कहीं कमी नहीं है ना, आपको एक रुपया खर्च करना है। तो भैया क्यों नहीं करते उसको? ठीक है, आते हैं बायोलॉजी पे। तो बायोलॉजी को जैसे मैंने आपको बताया कि तीन फेज में डिवाइड करो। फेज वन रट्टाफिकेशन जो मेरी टीम आपको पढ़ा रही है, है ना। फेज टू एनसीईआरटी थोड़ा डीप में जाते हैं इसमें, और फेज थ्री जो डिटेल के लेक्चर है, ठीक है। फेज थ्री मैं मार्क कर देता हूं, फेज टू आप फेज वन समझ ही जाओगे, ठीक है। तो जैसे प्लांट फिजियो हो गया तुम्हारा पूरा, ह्यूमन फिजियो हो गया, सेल बायो हो गया क्लास 11 का, ठीक है। क्लास 12 का कौन कौन सा चैप्टर हो गया, चैप्टर नंबर 3 है ना, chapter number 5, chapter number 6, chapter number 7, chapter number 8, उसके 9 10 स्ट्रैटेजीज है, माइक्रोब से इजी है। उसके बाद चैप्टर नंबर 11 और चैप्टर नंबर 12। फेज 2 में कौन कौन से चैप्टर आ जाते हैं, चैप्टर नंबर 1 क्लास 12 का, 2 क्लास 12 का, उसके बाद तुम्हारा आ गया इकोलॉजी 13, 14, 15 और 16, ठीक है। फेज 1 में कौन, और बायोमोलिक्यूल्स हो गया चैप्टर नंबर 9, ये तुम्हारे फेज 2 में आते हैं। फेज 1 में कौन कौन से चैप्टर आते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 क्लास 11 के पहले शुरू के साथ, ठीक है। उसके बाद मिनरल न्यूट्रिशन आ गया और तुम्हारा प्लांट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट आ गया क्लास 11 का। क्लास 12 का हो गया तुम्हारा रिप्रोडक्टिव हेल्थ, रटने वाला ही चैप्टर है, ऐसा कुछ समझने वाला बेसिक। रिप्रोडक्टिव हेल्थ को वैसे इसमें डाल दो, फेज 3 में डाल दो, है ना, यहाँ पे फेज 3 में डाल दो रिप्रोडक्टिव हेल्थ को भी, ठीक है। और जो बाकी जो रह गया strategies of food production, microbes in human welfare phase 1 में आ गया, ठीक है। मैं पूरा फेज 3 आपको पढ़ा ही रहा हूँ, ह्यूमन फिजियो ऑलमोस्ट आपका कंप्लीट हो गया, बाकी सारे चैप्टर्स भी हो जाएंगे। फेज 1 और फेज 2 मेरी टीम पढ़ा रही है, बिल्कुल एनसीईआरटी सेंट्रिक, ठीक है। जब ये पूरा सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाएगा तो हम फिर एनसीईआरटी रिव्यू करेंगे आराम से। उसके बाद फिर हम रैपिड एनसीईआरटी रिवीजन करेंगे मेरे बायोलॉजी हैंडबुक से। तो आपका सिलेबस 3 बार खत्म होगा और उसके बाद फिर हम आपको करेंगे 10,000 क्वेश्चन। पीवाईक्यू एग्जाम्पलर यहां पे हो ही रहे हैं, वो भी आप कर लिया। तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी आपका पूरा सॉर्ट। बायोलॉजी में 100% 340 प्लस मार्क्स आपको आएंगे और किस्मत अच्छी रही तो 360 भी आ जाएंगे। मैंने अगेन बोला कि एक दो क्वेश्चन थोड़ा वेग हो जाता है, इसके कारण उसकी गारंटी मैं नहीं ले सकता हूं, ठीक। फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी आपका हो गया। तो इससे आपकी पूरी नीट की जर्नी डिसाइड हो गई एक सिंगल चैनल से, ना आपको कहीं जाना है। अगर आप में वो सेल्फ एजिलिटी नहीं है, सेल्फ मोटिवेशन नहीं है, तो ऑफलाइन मेरे पास आ जाओ। अगर तुम्हारे अंदर है वो क्षमता कि तुम कर सकते हो तो ये टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो और कमेंट सेक्शन में आ जाना चाहिए आई कैन क्रैक neet 2023, या और अच्छा है I will crack neet 2023। अब सिर्फ बोलने के लिए मत लिख देना, और ये नहीं कि हम एक्टिविज्म में लग गए कि भाई हाँ हाँ कंट्रोवर्सी आजकल बहुत चल रहा है, सीजन चल रहा है कंट्रोवर्सी का, हाँ हाँ ये सही है ये गलत है। बेटा फोकस, तुमने देखा ना, ना मैं रिएक्ट करता हूँ ना मैं कुछ बोलता हूँ किसी कंट्रोवर्सी पे। रीजन है कि आप डिस्ट्रैक्ट होंगे, मुझे आपको डिस्ट्रैक्ट नहीं करना बच्चों, है ना। तो जैसे पढ़ना है, ऑनलाइन पढ़ना है, ऑफलाइन पढ़ना है, प्लस पे पढ़ना है, पढ़ना ऐसे ही है। टाइम टेबल मैंने आपको बता दिया, सिलेबस ट्रैकर डाउनलोड कर लीजिए, स्टडी मटेरियल जो भी आपको रिक्वायर्ड है सब टेलीग्राम पे मिल जाता है, माइंड मैप्स, हैंडबुक सब मिल जाएगा, समय पे मिलेगा जब आपको जो उसकी रिक्वायरमेंट है उसको मिल जाएगा।
तो आप ब्लाइंडली इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं, मेरी टीम को फॉलो कर सकते हैं और अपना डॉक्टर बनने का सपना पूरा कर सकते हैं। बट अभी करना पड़ेगा बेटा। तुम आते हो मेरे पास क्रैश कोर्स के टाइम में, जनवरी फरवरी के महीने में, 3-4 महीने में मैं पढ़ा के तुम्हारी बायो ठीक कर पाता हूँ, फिजिक्स केमिस्ट्री ठीक नहीं कर पाता। तो अब आपको इस बार पूरा नवंबर से अप्रैल का टाइम मुझ पे देना पड़ेगा। पहला साल तो नहीं है मेरा पढ़ाया हुआ, है ना। तो बिल्कुल अगर आप ब्लाइंडली ट्रस्ट करने के लिए तैयार हैं मुझे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और टेलीग्राम चैनल पे अनम्यूट कर देना उसको बिल्कुल, ताकि कोई नोटिफिकेशन मिल जाए। सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए वो नोटिफिकेशन है। और कमेंट सेक्शन में डाल देना I will crack NEET 2023। Let's be self motivated, let's crack NEET 2023। Video पसंद आए तो वीडियो को खूब सारा प्यार देना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना चैनल को और बेल आइकन दबा देना ताकि आप कोई नोटिफिकेशन मिस ना करते। क्लासेस आपकी जैसी चल रही है चलते रहेंगे इसी शेड्यूल पे और हम नीट फोड़ेंगे। कुछ और भी आपकी रिक्वायरमेंट है तो कमेंट सेक्शन में बताना। I will ensure each and every of your requirement is fulfilled. Thank you, take care and bye bye.